हाथी चले बाजार, कुत्ते भौंके हजार। rakhi sawant का वीडियो है। सरासर आंखों में आंख डाल के बंदा झूठ बोलता है कि शादी नहीं हुई है। राखी तो पक पक बक बक करती मीडिया में, इसका बड़ा नाम है, दीदी बोल के आपने मेरे से शादी कर ली। पहले प्यार प्यार करता है और जब प्यार खत्म हो जाता है तो औरत को का खिताब दे देता है। वो उसकी जल रही है, उसकी जल रही है, उसके साथ भी क्या हो, इसलिए रातों रात किसी को बताए बगैर इन्होंने शादी कर ली।
एज यूजुअल राखी ये
दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, गाना गाना।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आज हमारे साथ हैं आप सभी की चहेती rakhi sawant, जिन्हें हमें कैद किया है उनके जिम के बाहर। आ, रितेश भी हैं साथ में। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया हरी। आज थोड़ी मोटी हो गई हूँ, Dubai में जिम नहीं करती थी, थोड़ा सा करती थी, तो अभी मैंने जिम ज्वाइन किया है, तो बस आज पकड़ लिया सब मीडिया वालों ने मुझे।
आप तो मोटी हो गई बट रितेश ही बड़े पतले हो गए, ये पहले बताइए।
ये मुझे सहते सहते, मुझे सहना आसान थोड़ी है, मुझे मैनेज करते करते। मेरे मित्र जो है, मेरे बेस्ट फ्रेंड है ये।
क्या कहेंगे रितेश जी, वेट लॉस किया आपने?
हाँ, वेट लॉस किया है। अ, राखी ने सही कहा कि इनको इनको देख के मैं इनको झेलते झेलते मैं वेट लॉस कर गया हूँ और ये वेट गेन कर गई है।
चलिए राखी, एक बात बताइए।
मैं तो बगैर चिंता के रहती हूँ ना, कोई चिंता नहीं है, क्योंकि चिंता चिता के समान होती है।
जी बहुत सही बात कही आपने, बट राखी आप जहाँ भी होती हैं हल्ला मचता है, you know, पूरी मीडिया आपके आजू बाजू होती है, बट इस बार ऐसा क्या हुआ कि राखी ने Dubai से मुंबई में एंट्री मारा और बिल्कुल बिल्कुल सन्नाटा रहा, सन्नाटा पसरा रहा, ऐसा क्यों?
मैंने किसी को बताया नहीं कि मैं Dubai से मुंबई आ रही हूँ, <laughs> किसी को नहीं बताया मैंने, मैं आ गई। और बहुत दुश्मन है मेरे पीछे, कहते हैं ना कि हाथी चले बाजार, कुत्ते भौंके हजार, तो हाथी नहीं हूँ, हो गई हूँ थोड़ी बहुत। <laughs> शेर नहीं चलती है तो पीछे कुत्ते भौंकते हैं, तो कोई बात नहीं है। सर्कमस्टांसेस है, अप्स एंड डाउन्स, सुख दुख आते रहता है। मैं हर चीज़ से you know क्या बोलते हैं उसको, सरवाइव करती हूँ। हर कोई आर्टिस्ट जब एयरपोर्ट जाता है तो मीडिया को इन्फॉर्मेशन देता है, और मैं झूठ बिल्कुल नहीं बोलती हूँ। हम लोग भी कभी कहीं जाते हैं तो हम मीडिया को इन्फॉर्मेशन देते हैं, कोई कबूल नहीं करता, मैं कबूल कर लेती हूँ। मैंने इस बार किसी को बताया नहीं कि मैं आ रही हूँ और जा रही हूँ।
राखी, आदिल ने ये कहा था कि जो भी उस, उन्होंने मामला आपके खिलाफ दर्ज किया है उससे बचने के लिए आप मुंबई में हैं, क्या सच है? मतलब I mean Dubai में थी, इसके पीछे क्या सच है?
वो गधा है, एक नंबर का लफंगा है, झूठा है, क्रिमिनल है, आ, बहुत क्राइम किए उसने। आ, वो आ, पीस्ट है, इसलिए वो आठ आठ महीने जेल में था। वो लड़कियों से शादी करता है और उसके प्रॉपर्टियाँ ले लेता है। पहले भी 25-26 लड़कियों के साथ बुरा किया, उनकी प्रॉपर्टियाँ ले ली, उनके जूस में दवाइयाँ मिला के बेहोश करके नग्न वीडियो बना के एक पाकिस्तान में एक बंदा है वहाँ पे बेचता है। आ, मेरे मे, मेरा भी बेचा है। हालांकि जब मैं नहा रही थी नग्न वीडियो शूट किए, मैं वो वायरल नहीं कर सकती। मैं मैंने पुलिस में दिए हैं, मैंने कोर्ट में दिए। मुझे कितना लज्जा आ रही हो कि एक बॉलीवुड सेलिब्रिटी का पुलिस को देना अपनी वीडियो, क्योंकि उनको मैं प्रूफ नहीं दूंगी तो ऐसे जो जुर्म करने वाले पकड़े कैसे जाएंगे। मैंने इनको दिखाया है रितेश जी को कि रितेश जी आप देखिए मैं नहा रही हूँ और पीछे से you know पूरा वीडियो बना रहा है और rakhi sawant का वीडियो है। अगला बंदा जो पाकिस्तान से है वो बंदा मुझे कहता है कि अगर तूने आदिल और मेरा पोल खोला तो तू देख ले तेरे सारी वीडियो वायरल हो जाएगी। Am I right?
Yes, ये सारा आ, जो चैट है राखी ने मुझे दिखाया था और ये बहुत शर्मनाक है क्योंकि लाइक किसी का वीडियो शूट करके और फिर उसको पाकिस्तान, क्योंकि वो नंबर जो था फिर बाद में हम लोगों ने ट्रैक करवाया तो वो पाकिस्तान का नंबर था, ठीक है, जो भी बंदे से बात हो रही थी।
हाँ
और ये फेयर इन्वेस्टिगेशन का एक पॉइंट भी बनता है कि इसकी जांच हो।
या बिल्कुल, कि आप अपनी बीवी जब आप कुरान पे हाथ रख के जीने मरने की कसम खाते हो और आप आप, आप इस्लामी तरीके से बीवी से शादी करते हो, ये तो एक साल के बाद कहता कि मेरी तो शादी नहीं हुई, कलमा पढ़ा वो क्या था, मैंने मैंने पूरा शादी का जो रहता सर्टिफिकेट है कोर्ट का है। बंदा कुरान पे हाथ रख के शादी की कस्में खाता है, सरासर आंखों में आंख डाल के बंदा झूठ बोलता है कि शादी नहीं हुई है। वो बेचारे रितेश पे डालता है कि नहीं उसकी पहले शादी हो गई है। तुझे तो अगर पहले पता था ना कि मैं और रितेश तो बिग बॉस में गए थे, बच्चे बच्चे को पता था कि नहीं कि मेरी इनसे शादी हुई थी करके। वो हुई थी या नहीं थी वो हमारा एक अलग मैटर है, वो कोर्ट डिसाइड करेगा। वो हम लोग एक रियलिटी शो में गए थे, आप समझ रहे हो। तो बहुत सारे लोग बहुत कुछ करते हैं, पूनम पांडे मर गई फिर जिंदा हो गई। तो वैसे मेरा भी हम लोगों ने एक ऐड के लिए किया था।
नहीं, मैं पूछता हूँ कि जब ये बंदे को पता था, जब बिग बॉस में हम लोग गए थे तो ये बंदा देखा, उसके बाद ये इतना दूध पीता बच्चा तो है नहीं कि आप शादी करने के पहले आप पूछे नहीं या इन्वेस्टिगेशन नहीं कराए, या जब ये बंदा खुद ही इतना शातिर है जिसके पास 10-12 केसेस ऑलरेडी पेंडिंग है, तो, तो आप, आप फेयर इन्वेस्टिगेशन कराए बिना ही आप शादी कर लिए।
पच्चीस।
उस टाइम आपको क्या तेजी थी कि आप शादी फटा, क्योंकि आपको गन पॉइंट पे तो रख के किसी ने आपको साइन तो करवाया नहीं है, आपने खुद ही काजी को अरेंज किया है, खुद ही सब चीज़ किया है।
और उसके बाद क्या मकसद था आपको कि शादी किए आप और उसके बाद सब छुपके शादी किए, उसको वायरल नहीं किए और छुपके इसको धर्म में परिवर्तन कराए।
चुपके।
इस्लामिक जब आप निभा नहीं सकते हो किसी लड़की को, आप इस्लामिक तरीके से आप उसको परिवर्तन कराए हो और उसके बाद फिर आप उसको बिना डिवोर्स दिए आप फिर से शादी किए हो, तो ये बहुत बड़ा स्कैंडल है। और उसका फिर वीडियो और ये सब सारी चीज़ें करने के बाद।
हरी, मुझे पूरा षड्यंत्र इसने रचाया गया कि राखी तो बक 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 करती है मीडिया में, इसका बड़ा नाम है। वो पिछले छः साल से मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करता है, छः साल से, एम आई राइट?
करेक्ट, यस यस। ये इवन मैंने राखी से जब मेरा ब्रेकअप हुआ था, मैंने उस टाइम भी बताया था कि ये बंदा तुमको पिछले दो साल से स्टॉक कर रहा है। और बिलीव करो कि मेरे पास इसके चैट थे, मैंने अपने सोशल मीडिया पे भी दिखाए हैं। वो हाँ, वो दीदी बोल रहा है और उसके बाद
नहीं, पाँच साल से उसने मुझे दीदी बोला है, जो चैटिंग में है ना, जो पाँच साल से शादी से, शादी को तो एक, उसे पाँच साल से उसमें चैटिंग में लिखा है राखी दीदी, दीदी बोल के आपने मेरे से शादी कर ली। ये ऐसी करता है, सबको दीदी बोलता है।
ये बहुत पहले से इसकी प्लानिंग थी, ये एक दिन की प्लानिंग नहीं थी, इसकी बहुत पहले से ये प्लानिंग थी, बहुत पहले से ही इस राखी के पास पहुंचना चाहता।
साइबर क्राइम वालों को कहना मेरा इंस्टाग्राम खंगालो, देखो ये तो मुझे दीदी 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 कहता था, दीदी दीदी बोल के इसने
शादी कर ली।
शादी कर ली मेरे साथ। आप ये मुझे नहीं पता था, वो तो शादी के बाद जब मैंने इसको फॉलो किया, फॉलो के बाद पता चला अरे तुमने तो मुझे, तुम तो मुझे दीदी दीदी कहते थे। ये ऐसी करता है, दीदी बोलता है, फिर पानी में मिक्स कर देता है, फिर कांड कर देता है, फिर अगली, अगली लड़की बोलती है शादी करो। बहुत गलत है।
एक और दीदी का एग्जाम्पल तो आप लोग देख ही चुके हो, मुझे नाम रखने की ज़रूरत नहीं है।
ये राखी बंधवाता है और फिर कांड करता है।
एक हाँ, एक एक और दीदी का स्कैंडल तो आप लोग देख ही चुके हो कि दीदी बोला, फिर कुछ दिन में मालूम चला कि शादी करने वाले हैं, ये हैं, तो आप लोग खुद ही समझ सकते हो।
<laughs>
राखी, आप, आपके जो वकील थे इसके पहले, you know, वो अब आप वो भी पलट गए हैं एक तरह से। आप you know ऐसा क्यों होता है, आपके साथ पहले लोग आते हैं फिर आपके ही खिलाफ हो जाते हैं, ऐसा क्या हो? पहले तो वकील के बारे में जानना चाहेंगे।
एक्चुअली ये नहीं, वो खरीद लेता है। ये ये क्रिमिनल माइंड है, इस पे पच्चीस पच्चीस केसेस है। ये क्रिमिनल माइंड है, ये लोगों के चरणों में गिर जाता है, पैसे खिलाता है, कार दे दूंगा, ये कर दूंगा। मेरे साढ़े तीन करोड़ उसके पास है। जो वीडियो में उसने बोला है कि मेरे पिताजी के पास सारी गाड़ियां हैं, मेरे पिताजी के पास सारे पैसे हैं, तो उसके डैडी मम्मी के पास मेरे सारे पैसे हैं। तो अभी मैं केस कर किया है हम लोगों ने कि उस के ओशीवारा पुलिस, इंडिया की पुलिस, सीबीआई, डीआईजी, आईजी साहब, सब लोग इनके मम्मी डैडी को मुंबई में बुलाया जाए और मेरे पैसे हैं उनके पास, कोर्ट के थ्रू मैं कर रही हूँ कि क्योंकि उसमें मेरे पास वीडियो है, मैं आपको दे देती हूँ, आपके पास शायद कि उसने कबूल किया है कि सब कुछ मेरे डैडी के पास है। एम आई राइट? और बिकने वाले लोग हैं यहाँ पर, बिकने वाले लोग हैं हम। अरे मेरे उस वकील को आपके द्वारा कहना चाहती हूँ, तुम लोग जब काला कोट पहनते हो ना तो तुम लोग है ना कस्में खाते हो, सच का साथ देंगे। थोड़े से टुकड़ों के लिए बिक गया वो वकील, बिक गया। तीन महीना मैं Dubai में रही कि बेल करा देंगे, बेल करा देंगे, लेकिन मुझे मालूम नहीं कि मैं वकील मेरा काम उनके लिए करता था।
प्रोफेशन के नहीं, प्रोफेशन के साथ कभी भी गलत नहीं करना चाहिए, आपका प्रोफेशन है।
क्या किया, क्या किया उन्होंने आपके खिलाफ?
हम लोग फेयर इन्वेस्टिगेशन तो कर ही रहे हैं। ऑफ कोर्स मैं अभी हमारा टारगेट है राखी का बचाव और जो मेन बंदा है उसको सज़ा दिलवाना।
मैं कोर्ट जाऊंगी, कोर्ट जाऊंगी।
लेकिन हाँ, हम लोग जो भी लीगल जो आ, हमारे प्रीवियस लॉयर ने अगर कुछ जो भी किया है, हम लोग उस पर भी एक्शन लेंगे, क्योंकि
मेरी एक ही गलती हुई कि फाल्गुनी को डे वन से ही रखना चाहिए था।
क्योंकि यहाँ पे जो भी लीगल प्रोसीडिंग हुआ, ये केस बहुत बड़ा मैटर नहीं है जो कि हमको हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट पर जाना पड़े, इसका कोई बड़ा मैटर नहीं था, इसको इंटेंशनली करवाया गया है, ठीक है।
आप लोग समझ ही नहीं रहे हो। मैं सुप्रीम कोर्ट गई, मैं हाई कोर्ट गई, क्योंकि इन्होंने जो लोअर कोर्ट है वहाँ पे मेरे एडवोकेट जो थे, केस के से नाम है, जो मुझे वाहिद भाई ने मेरे को दिए थे उस टाइम पे, तो इन लोगों ने उसको ख़रीद लिया, गाड़ी दिया, पैसा दिया, क्या क्या दिया पता नहीं। उसने अपनी माँ की कसम खाई कि मैं राखी को हराऊंगा, तुम लोगों के चरणों में लाऊंगा। मुझे तो ऐसा लगा कि उसको के सब मुस्लिम मुस्लिम एक हो गए। अरे मैं भी तो थी ना, मैंने भी तो शादी करी, मैंने भी तो कलमा पढ़ा था ना, आप मेरे वकील थे, पैसे आप मुझसे लेते थे, काम उनके लिए करते थे, तो ये गलत किया, ये गलत किया। आप लोग मेरे साथ धोखा करोगे, अल्लाह को मुंह कैसे दिखाओगे? अब आप तुम पे कोई ट्रस्ट नहीं करेगा, कोई ट्रस्ट नहीं करेगा।
अगर कोर्ट की बात करें, you know,
धोखा किया मेरे साथ, you know blank paper में वो वकील ने मेरे से सिग्नेचर करवा लिए और उन्होंने लोअर कोर्ट में जुर्म कबूल किया या कुछ किया कि हाँ मेरे से गलती से हो गया, जो कि मैंने किया ही नहीं है। आदिल ने, दुरानी ने मेरा फ़ोन हैक करके, आपको पता है मैंने कंप्लेंट भी करी ओशीवारा में, मेरे पास सर्टिफिकेट सारी प्रूफ है। उसने हैक करके मीडिया में आके सबको दिखाया है, ये देखो राखी का वीडियो रितेश के साथ, ये देखो इसको जानू बोलती है, वो लड़के को लक्की को जानू बोलती है, रितेश के साथ ये करती है, अफेयर करती है, ये करती है। मेरे फ़ोन में से सब ला ला के पूरे देश की जनता को दिखाया। आप समझ रहे हो कहाँ से आया? मेरा फ़ोन हैक किया तभी तो आया ना। और हैक किया तो मैंने पुलिस में गई थी, Facebook वालों ने, इंस्टाग्राम वालों ने मेरा हैक वापस लाए, you know मेरे पास डेट वेट सब कुछ है।
मैं आपको समय में आता
इसने वही वीडियो मेरे फ़ोन से वायरल किया और इन जानबूझ के मेरे पे केस किया। हिंदुस्तान में तो लॉ है ना कि कोई वीडियो वीडियो जो है उसका वीडियो आप वायरल नहीं कर सकते। तो उसी ने खुद मुझे फंसाने के लिए वीडियो वायरल किया। जी।
मतलब आपका कहना है कि जो जो आदिल ने जो केस आपके खिलाफ दर्ज करवाया है वो न्यूड वीडियो वाला, उसकी सच्चाई एक्चुअली मतलब आपने नहीं किया था, वो आदिल ने आपका फ़ोन हैक करके करवाया था?
जी जी, मैंने नहीं किया था, आदिल ने खुद ही वो मेरा फ़ोन हैक करके खुद ही किया ताकि मैं फंस जाऊं। और तभी तो डंके की चोट पे सब कहते थे राखी जेल जाएगी, राखी जेल जाएगी, राखी। अबे तू कानून का रखवाला नहीं है और तू हमारे हिंदुस्तान के कानून की इज्जत कर, कानून की, और पुलिस पुलिस को तू ऑर्डर नहीं दे सकता और तू मीडिया का इस्तेमाल झूठा नहीं कर सकता और मेरे फैंस को, वर्ल्ड को झूठ नहीं बोल सकता। जेल तो तू गया था, मैं जेल कभी नहीं जाऊंगी, मेरे साथ खुदा है और मैं सच्ची हूँ और मेरे साथ मेरा फ्रेंड है रितेश और फाल्गुनी है।
अभी उसकी बहुत सारी अभी उसकी बहुत सारे वीडियो हैं और ऑडियो हैं जिसमें वो खुलेआम बोल रहा है मैं पुलिस को खरीद लिया हूँ, मैं इसको खरीद लिया हूँ, मैं लाइक मैं इसको।
वो कहता है, और मैंने आपको ऑडियो दिए हैं।
और देखिए इसमें फेयर इन्वेस्टिगेशन की बात है क्योंकि राखी इतनी राखी शुरू से ना अपना सोशल मीडिया खुद से हैंडल करती है, इसके पास ऑफिशियली इसके मैनेजर हैं। दूसरी बात कि ये उसका अकाउंट लेके ऑपरेट करता था, ठीक है, और पहले राखी ने केस कर रखा है, तो कहीं भी ये फेयर इन्वेस्टिगेशन का पॉइंट है।
एक्चुअली उसने कहा कि मैं रिवेंज ले रहा हूँ, अभी आपके पास वीडियो आया उस हम्म।
हाँ, अभी वो बोल भी रहा है, खुल से कबूलनामा भी है कि हाँ मैं छः महीने तुमको, तुमने मुझे, जबकि फेयर पॉइंट है कि राखी के वजह से वो छः महीने नहीं था, वो ईरानी लड़की के वजह से छः महीने था।
एक ईरानी लड़की का वो स्टूडेंट थी, उसका बलात्कार उसने किया, तो उस लड़की के भी वीडियो बनाए। काश खुदा करे वो वीडियो मैं जनता के सामने पेश कर सकती, क्योंकि वो सब पुलिस के पास थे, कोर्ट में थे, तभी उसको छः सात महीने की जेल हो गई, आप समझ रहे हो। तो इसने इन्होंने वो एम्बेसी में फ़ोन करके ईरान के किसको, प्राइम मिनिस्टर,
नहीं नहीं, उनके कानून मंत्री हैं।
कानून मंत्री, उनको सबको बताया कि आपकी लड़की के साथ ऐसा, वो लड़की अकेली फंस गई थी। ये बार बार उसके फीस भरता था, उसका घर का रेंट देता था, और जाके आदिल और उसके दोस्त लोग उस पर करते थे सब लोग। वो लड़की के ऑडियो भी मैंने दिए, मैंने आप लोगों को मीडिया को इतने सबूत दिए, उसको मारता था, इससे ज़्यादा मैं क्या सबूत दे सकती हूँ?
आदिल का यही कहना है कि आपने वो अपने ग्रुप में उनके कुछ न्यूड वीडियो, शायद यही वजह, यही केस उन्होंने डाला है कुछ आपके खिलाफ, या केस क्या है जो आदिल ने आपके खिलाफ किया है?
हाँ, वही ग्रुप में उन डालने का, तो ग्रुप में डालने का ये जो वीडियो है, पहला बात कि राखी, देखिए ये फेयर इन्वेस्टिगेशन का पॉइंट है।
मैंने नहीं डाला है। वो वो आदिल ने खुद डाला है ग्रुप में।
सी, आप मेरे साथ बैठे हुए हैं, हो सकता है आप मेरे फ़ोन से कर दे, क्योंकि राखी उतना फ़ोन अपना मैनेज करती नहीं है, या या क्योंकि पासवर्ड उसके पास थे, इनफैक्ट वो पासवर्ड और भी लोगों को शेयर कर सकता है जो राखी के बगल में है, बहुत सारे राखी के फ्रेंड लोग इसके पास रहते थे।
नहीं, मेरे पासवर्ड उसके पास था। उसका एक सलमान ड्राइवर है, वो सलमान है ड्राइवर, बहुत सारे उसके बंदे, उसके लड़के हैं।
और और फिर से क्या है कि इसके पास भी पासवर्ड थे, ये भी हो सकता है ना किसी और ने भेजे हों, लाइक इसके राखी के मोबाइल से, या या ये भी तो हो सकता है कि ये जो ये जो सब मैनिपुलेटेड बता, ये फेयर इन्वेस्टिगेशन का पॉइंट है, राइट?
अरे बाबा, वो वहाँ पर आप उस जाके देखिए, उसके लड़कों के हाफ हाफ मर्डर के केसेस है, चाकू मार देते हैं, तेज़ा फेंक देते हैं उसके लड़के दस दस हज़ार में, वो सारे केसेस है।
हम्म।
मैं जब उसके साथ आठ महीने थी ना, ये खुद ऑर्डर देता था, ख़त्म कर दे, मार दे। ऐसा ये बड़ा गंदा क्रिमिनल है भाई ये। जब इसके साथ में जेल से छुट के आया बंदा, एक लड़के ने बोला अरे आप तो बहुत अच्छी लड़की हो, ये अंदर सबको बोल रहा था क्रिमिनलों को राखी को मार दो, उसकी प्रॉपर्टी बेच के मैं तुम सबको पैसे बांट दूंगा। अबे <laughs>
नहीं, ये साजिश थी। मैं अगर इसका फेयर इन्वेस्टिगेशन हो तो ये पूरी तरह एक साजिश है। राखी को सोचे समझे चा, चाल के तहत फंसाया गया है, उसकी प्रॉपर्टी हथियाने की साजिश थी। इसमें बहुत सारे लोग मिले हैं। ऑफ कोर्स लाइक हम लोग चाहते हैं कि इसका फेयर इन्वेस्टिगेशन हो।
अगला सात जन्म भी लेगा तो मेरी प्रॉपर्टी तुझे कभी नहीं मिलेगी। उसने अब
और इसके ऑडियो भी हैं, ये मैं तुम्हारी प्रॉपर्टी ऐसे कैसे छोड़ दूंगा।
क्या आज भी तुम मेरी बीवी हो, तुम्हारी प्रॉपर्टी के लिए मैं
तो जान
हाँ,
बैठा हूँ, उसको मेरी प्रॉपर्टी, आपको पता है मुझे कुर्ग लेकर गया।
उस, उन्होंने उन्होंने उसका जवाब दिया कि ये बहुत पुराने ऑडियो हैं जो अब राखी
नहीं ये लेटेस्ट है, लेटेस्ट है, आप टाइमिंग देखो।
वो तो वो तो आईटी मीडिया तुरंत दो मिनट में है, उसका दो दो मिनट में पता चल जाएगा।
आईटी में जाओ ना, मैं तो छाती ठोक के कहती हूँ आईटी में जाओ।
वो डिलीटेड, ये सोच रहा है कि मैं शाना हूँ, दो मिनट में तेरा सब चीज़ पता चल जाएगा।
जब मैं दुबई में थी ना, उसमें नहीं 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 उसमें मैंने बोला है तेरी बीवी बाजू में सो रही है, तो कब का है Somi का, तो उसने बोला वो तो सो गई है, बोला ना।
मैं खुद आईटी का बंदा हूँ, मैं अच्छी तरह जानता हूँ। देखो ये ये Somi को सोचना चाहिए, जो तुम्हारे रहते जब इस लड़की को वापस से कांटेक्ट कर सकता है तो वो किसको नहीं कांटेक्ट कर सकता।
आ, जिस तरह से पूरा जो केस है, आपको दुबई से इंडिया में आ, ये चार मतलब चार हफ्ते के अंदर आपको पेश होना था कोर्ट के अंदर, इस वजह से आप लोग यहाँ पर आए हैं या फिर कोर्ट की तारीख कब है और आप लोग वहाँ हाजिर होने वाले हैं, थोड़ा बताएं।
नहीं ये सब मेरे एडवोकेट जानेंगे, रितेश जान रहे।
नहीं, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोग यहाँ पे राखी का आ, लाइक कुछ एड्स थे जो नायिका आप लोग जानते हो, और भी दो तीन शूट्स थे।
मैंने अभी नायिका का ऐड किया, कल भी ये शूट।
ऐसा नहीं है कि राखी लाइक इसके, क्योंकि देखो हम लोग बहुत ही वेल नोन पर्सन है कानून के, ठीक है। अगर ये कहता है कि लाइक मैंने के एफ आई आर डाल दिया और उसी की वजह से भागी है, हम लोग खुद भी पता है, हम लोग एक पॉकेट मार तो है नहीं कि पुलिस हमें उठाए के डाल देगी।
अरे मैं तो एक ही बात कह रही हूँ, नहीं
आपको चाहिए, आपको Arrest वारंट चाहिए किसी भी राखी को पकड़ने के लिए। Arrest वारंट है क्या? इसीलिए मैंने आज तनुश्री को भी पूछा है, जो इन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि आते के साथ राखी Arrest हो जाएगी, मैं वो उनकी सोच पे हंस रहा था। मैं बोला आपके, आपने कभी Arrest वारंट पूछा क्या कि आपके पास Arrest वारंट है? किसी को भी, किसी को भी Arrest करने के लिए Arrest वारंट होना चाहिए, तो कहीं भी कुछ नहीं है। और ये केवल प्रोपेगेंडा बनाया गया है राखी को। राखी दुबई में इसलिए थी क्योंकि उसका यहाँ पे इसने डिफेम करके इसका सारा काम धंधा बंद करा दिया था, और ये भी ग्लानि में थी, मीन्स थोड़ा बहुत परेशानी में थी कि भाई मैं कैसे फेस करूं हर तरीके से।
आपको मैं सच बताऊं, वैसे एफ आई आर लिखाते ना तो फटाफट कार्रवाई नहीं होती है। आदिल के केस में फटाफट कार्रवाई हुई है। अब ये आप ही सोचो क्यों हुआ होगा।
वैसे कोई भी हरकत होती नहीं, बेचारे गरीब लोग एफआईआर करके छः महीना आठ महीना एक साल बैठे हैं। मेरे लिए rakhi sawant के लिए हर कार्रवाई फटाफट हो रही है। अब ये मैं जनता के पर सोच डाल देती हूँ, आप सोचो क्यों हो रही है।
तो फाइनली जो सुनवाई की तारीख है वो कब है और आप लोग जाने के लिए तैयार हैं?
कोई सुनवाई कुछ भी नहीं है।
देखिए ऐसा नहीं है कि आ, ये एक कोर्ट प्रोसीजर है।
क्योंकि इस आदिल ने ये कहा है कि आदिल जेल भी जा सकता, आई मीन राखी जेल भी जा सकती हैं।
हैं?
तो चा उसमें उसको पढ़ने नहीं आता है, क्योंकि उसको अगर पढ़ने और समझने आए क्यों
अच्छा, अरे उसको मम, उसको उसको पब्लिसिटी चाहिए यार। एक मिनट एक मिनट यार, आप लोग क्यों नहीं, वो पब्लिसिटी के लिए अपनी माँ बहन को भी बेच देगा, वो बेच देगा भाई। वो मुझसे शादी किया पब्लिसिटी के लिए। भाई आप लोग समझते क्यों नहीं हो? उसको सिर्फ रियलिटी शो चाहिए, उसको पब्लिसिटी चाहिए। वो अभी देखना मर्डर होगा, वो अपनी बीवी को मार देगा, क्योंकि मुझे वो कुर्ग लेकर गया था, मुझे पहाड़ से नीचे फेंकने वाला था। मैं मैं मेरी मरी हुई माँ की कसम, Dubai में ऊपर बिल्डिंग में लेकर गया, उसने मुझे वो वहाँ से फेंकने वाला था। मैं हाथ पैर जोड़ी के, उसने बोला with me without me, with me without me. मैंने बोला तू जो भी करेगा मैं साथ दूंगी। उसने सबको फंसाने के लिए बोला था।
ये सारी चीज़ें मुझे राखी ने बताई थी कि इसलिए मैं मैं अवेयर हूँ।
मेरे आफ्ताब भाई है, उसको बोला मैं उसको लूटने वाला हूँ, मैं देविका को लूटने वाला हूँ, मैं सबको लूटने वाला हूँ, मेरा साथ दे। बट मैंने आफ्ताब भाई को पहले बोला कि ये तुम्हारे पैसे लूटने वाला है भाई, इसका साथ मत देना। आप आफ्ताब भाई का इंटरव्यू मैं आपको करा दूंगी। मैं दो साल पहले मैंने उनको बोला था।
आप लोग जैसे ही you know India में जब आप आई और मीडिया के साथ रूबरू हुई, वैसे ही आदिल ने एक वीडियो डाला और ये कहा कि मतलब हम जो मेरा लड़ाई है राखी के साथ वो मैं भूल जाना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत लोग मुझे कॉल कर रहे हैं।
सोचो
आपको वीडियो भी देखा होगा आपने,
ये ये बताएंगे
अच्छा, तो मैं
उस पर क्या कहना चाहेंगे?
तेवर बदल गए
मैं ये वो पूछता हूँ कि पहले तो उसके एक दिन पहले तेवर थे, अभी आओ हम Arrest कर, मैं बहुत खुश हूँ, राखी Arrest हो जाएगी, ये हो जाएगी। जबकि मैंने उसके उसके सामने ही इंटरव्यू दिया, बोला कि राखी लाइक कुछ भी ऐसा कुछ नहीं है, राखी आ रही है, जल्दी आएगी। क्योंकि मेरे पास कोर्ट ऑर्डर था नहीं, क्योंकि कोर्ट ऑर्डर अपलोड हुआ दो दिन बाद, और इस बंदे को कहाँ से खुद पता चल गया।
इसको सब, ये सिर्फ मीडिया के साथ
तो ये बड़ी बड़ी ये बड़ी बड़ी बातें करता है। और रही बात कि इसके सुर ही बदल गए जब ये राखी सुर आ गई। मैं तो खुलेआम बोल रहा हूँ भाई, अब तुम, तुम राखी को Arrest ही करवाओ, तुम राखी के साथ रितेश को भी Arrest करवाओ। मैं तो चाहता हूँ कि मुझे Arrest करवाओ, बहुत मुझे खुशी होगी। मैं भी तो देखूं कि तू इतना कानून और इतने लोगों से तू आंख में जे भाई जिसके खुद के जो एक मिनट, जिसके खुद घर शीशे के होते हैं और दूसरे पे पत्थर नहीं फेंकते हैं।
पूरे सेंटेंस बोलो, पूरे सेंटेंस बोलो।
मैं तुमको यही बता दे रहा हूँ इन शॉर्ट, तुम खुद ही दस बारह केस लेके बैठे हो। तुम, तुम ऐसे बंदे हो कि जिसके पास इसकी टोपी उसके सर, इसको ले लिया उसको ले लिया, तुम, तुम उसके वैसे बंदे को हम लोग से लग रहे हो।
या
तुमको अगर सारे केसेस, इसका कोई भी केस है अगर मैसूर में आप पूछिए इससे, ये बड़ी बड़ी बातें करता है, ये बड़ी बड़ी बातें करता है।
मैं अभी एक बंदे को फोन लगाती हूँ, चुप रहना। उसकी गाड़ी चोरी करी है, उसके पैसे लिए हैं।
मैं अभी एक बंदे को फ़ोन लगाती हूँ।
तो जो जो आदिल ने बोला है कि you know आदिल ने बोला है कि ये शॉर्ट आउट मतलब आपका और जो आपकी और आदिल की जो लड़ाई है वो अब ख़त्म कर देना चाहते हैं क्योंकि वो सोमी के साथ सोमी के साथ अपनी लाइफ जीना चाहते हैं।
नहीं, वो रिकॉर्डेड है ना। नहीं, उसकी
ये कभी नहीं हो सकती, उसने शुरू किया है। खुदा जब तक वो जेल नहीं जाएगा खुदा बंद करेगा। उसने उसने इतना गंदे गंदे आरोप लगाए, मेरा यूट्रस नहीं है, मैं माँ नहीं बन सकती, मैं चोर हूँ। इतने गंदे गंदे मीडिया को इस्तेमाल करके आरोप लगाए, इसकी ज़िंदगी का क्या होगा।
नहीं मीडिया ने हमने आपसे भी संपर्क किया था उस समय आप डॉक्टर के पास थे।
नहीं नहीं, उसने पूरे देश की जनता के सामने मेरी इज्जत उतारी। जिस लड़की के साथ शादी करी, जिस लड़की की माँ मर गई, जिस लड़की के साथ पैसे लूट लिए, उसने थोड़ा भी अपनी पब्लिसिटी के लिए, वो जेल जाके आया तो उसने बदला लिया। वो बोलता मैं तो राखी के साथ बदला लूँगा। अबे तूने किया वो ईरानी लड़की का, उसने तुझे जेल में डाला छः महीने, बदला तू मेरे साथ लेने आया। मेरे उसके पब्लिसिटी के लिए उसने मुझसे शादी करी, मुझे लूटा, इसके पूरे परिवार ने मेरे जेवर ले लिए, मुझे मारा, इसकी माँ ने डिमांड किया, इसकी आंटी जो लंदन में रहती उन्होंने डिमांड किया। मैंने सबको कंगन, जेवर, मंगलसूत्र, हार, कपड़े मैसूर जा जाके देती रही, कैश पैसे, फिर भी इन्होंने मुझे नहीं अपनाया। कठोर है ये, कहाँ भुगतेंगे ये, किस चीज़ के लिए नमाज पढ़ते हैं? अपनी बेटी का विदा करते हैं, दूसरी की बेटी के साथ ऐसा करते हैं।
आ, अब आप इंडिया में हैं सोमी से मिलना चाहेंगे?
मैं तो उस लड़की के लिए दुआ करती हूँ कि ए खुदा उस लड़की को बचा लेना, क्योंकि बहुत जल्द अगर उसके पास प्रॉपर्टी वो छीन लेगा, उसको या तो जिंदा जला देगा या उसको मार देगा, कुछ तो करेगा। मैं आपको पूरा इंश्योरेंस देती हूँ, बहुत जल्द वो भी ओशीवारा पुलिस स्टेशन में दिखेगी ज़रूर। क्योंकि अभी जो ये सब नौटंकी करना है ना, इधर घूमना उधर घूमना, खाना खिलाना, चुमिया, ये सब मेरे साथ कर चुका है, लेकिन मेरे साथ कैमरे के बगैर कर चुका है और उसके साथ कैमरे के साथ करता है। किसी भी इस्लाम में कोई भी आदमी अगर इस्लाम के मुसलमान है तो बीबी को चुमिया ये सब ऐसा कोई कैमरे के सामने नहीं देता है। उसको बहुत पसंद है दिखावा, उसको अकेले को कोई नहीं छापेगा। लेकिन क्या ना, सुमी है ना, वो बॉली वो बॉलीवुड से बिलोंग करती है और वो बिग बॉस में रह चुकी है, तो उसको सारी मीडिया छापेगी, उसको सिर्फ मीडिया में आना है। वैसे ज़िंदगी में वो किचन में कभी खाना भी नहीं खाया, बनाया नहीं, वैसे किचन में खाना बनाने जाती।
आप पर्सनली मिलना चाहेंगे सोमी के साथ मिलकर बात करना चाहेंगे?
नहीं, मुझे किसी से नहीं मिलना, मैं बेचारी के लिए दुआई करूंगी, क्योंकि सोमी को दस बार सोचना चाहिए था। उसने देखो अपने माँ बाप को भी नहीं शादी में बुलाया, ना मेरी शादी में उसने बुलाया था, वो गांव वाँव में लेकर गया। अगर सोमी के जिस दिन एक साल के बाद पैसा ख़त्म हो गया ना, एक डेढ़ साल के बाद, उसको या तो उस पर पहले प्यार प्यार करता है और जब प्यार ख़त्म हो जाता है तो औरत को का खिताब दे देता है।
का खिताब दे देता है, या फिर औरत को कहेगा कि ये तो बच्चा है। ये इसका ये इसका यही पैटर्न है। स्टार्टिंग में सर पे बिठाएगा और जब इसकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी, जैसे मेरी ज़रूरत पूरी हो गई, मेरे पैसे ख़त्म हो गए, मेरी माँ मर गई और इसको मैंने मीडिया में लाना बंद कर दिया, तो इसने मेरे पे सारे जितना मुझे गंदा बोलना था इसने गंद बोला। Somi के साथ भी यही होगा।
आपने you know आपके साथ जो शादी हुई थी, मतलब आपके साथ उन्होंने बोला कि राखी रितेश के पहले शादी हुई थी, बट उन्होंने जब शादी की Somi के साथ तो आपके साथ तलाक तो हुआ नहीं था, तो वो शादी लीगल है?
मेरी शादी रितेश के साथ कभी नहीं हुई।
अभी वही मैं बोल रहा हूँ, ये तो आपको पैटर्न समझना चाहिए कि देखिए एक अगर लड़की ये नोन भी है, मैं ये दूध पीता बच्चा तो है नहीं, इसने बिग बॉस में देखा होगा, ऑफ कोर्स ये जानता होगा। अब ये बताए कि जब राखी से इसने शादी की किस बेसिस पे की, पहला। दूसरी बात कि राखी से जब इसने कोर्ट मैरिज भी किया है, ठीक है, कोर्ट मैरिज किया है, कोर्ट तो बिना देखे कुछ नहीं करेगा। अब बताइए कि उसके बाद भी रहते हुए भी ये तीसरी लड़की से शादी किया, ठीक है, तो अब अब कैसे किया?
हाँ, मेरा वही सवाल था कि जब आपके साथ निकाह हुआ है तो थर्ड पर्सन से वो शादी कैसे कर सकते हैं?
तो ये इसका पैटर्न है ना, यानी ये बंदा खुद ही, यानी कोई नियम कानून कोर्ट कचहरी किसी को नहीं मानता है,
वही।
उनका ये कहना है कि राखी की रितेश से शादी हुई थी जो इलीगल थी, इस वजह से ये शादी कंप्लीट नहीं है।
ठीक है। तो ये तो ये एक
अरे आप ये बताइए, अगर मेरी शादी कहीं से भी रितेश के साथ कोर्ट में है तो कोर्ट वालों ने तो सब इंक्वायरी करी होगी ना।
अच्छा, एक मैं इसका आंसर देता हूँ। तो एक बात बताए, अगर राखी के राखी के साथ अगर वो शादी लीगल इसकी नहीं थी, किस हक से ये राखी के साथ रहा, किस हक से इसको यूज किया?
कॉल करती हूँ मैं, पाँच मिनट रुकोगे सर के पास, पाँच मिनट,
ये तो बहुत बड़ा स्कैंडल है। तब तो ये राखी को तो फिर तो, तो करना चाहिए। मैं तो बोल रहा हूं कि तो किस हक से रहा।
सही बोल
और एक बीइंग एज अ हिंदू, मैं एक हिंदू फैमिली से बिलोंग्स करता हूं, अगर ये कह रहा है तो एक हिंदू परिवार को इसने तोड़ा, तो किस हक से तोड़ा, किस हक से तोड़ा? इसके खिलाफ तो बहुत बड़ा कार्रवाई होना चाहिए।
सही है ना?
जी बिल्कुल, रितेश ने कहा कि अगर आ, ये इलीगल थी, हाँ, क्योंकि तब आप उनकी पत्नी थी नहीं तो,
तो रेप केस बनता है ना? नहीं तो फिर अगर मैं उसकी पत्नी नहीं तो, तो फिर मेरा केस तो बनता है, तो मैं जाके अभी केस डाल देती हूँ क्योंकि उसने सबको कहा है।
ऑफ कोर्स तब तो फिर तो, तो रेप केस बनता है ना, रेप शारीरिक शोषण बनता है।
हाँ
ये नोन होते हुए भी इसने शादी किया, रहा, इसके पैसे लिए, तब तो इस पर बहुत बड़ा केस बनता है। तब तो ये
जी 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 बिल्कुल।
तो अभी जो कोर्ट की सुनवाई है कब है और आप लोग जाने वाले हैं, क्या कुछ हो थोड़ा उसके बारे में?
नहीं, कोई कोर्ट की कुछ कुछ भी नहीं है इतना
देखिए, कोर्ट की जो भी सुनवाई होगी वो हम लोग को नोटिस मिलेगा, या मीन्स हम लोग
जो कानून का है।
चार हफ्ते का समय बताया जा रहा है, ऐसा कुछ?
नहीं, चार हफ्ते में, चार हफ्ते वो मैसेज है कि रेगुलर, क्योंकि ऑफ कोर्स ये क्राइम इतना बड़ा नहीं था कि हम लोग सुप्रीम कोर्ट तक जाएं, ठीक है, हम लोग हम लोग
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बट मैं गई,
वो वो वकील की उससे
डाइवर्ट, हाँ वकील की वजह से हम लोग को जाना पड़ा, बट ठीक है, वहाँ पे हम लोग गए, वहाँ पे हम लोग अच्छे लोग भी हैं लाइक, तो उन्होंने रिडायरेक्ट किया कि भाई आप रेगुलर बेल अप्लाई करो, इसमें एंटीसिपेट ऐसा कुछ आपका सीवियर है नहीं कि आपको आपको लाइक लेना पड़े एंटीसिपेटरी बेल, तो आप इसमें रेगुलर बेल की, उसके लिए ये डायरेक्शन, ये कोर्ट प्रोसीजर है कि आप
मैंने करी, मैं करी। धीरे बोलो, धीरे बोलो। गाइस मैं मैं एक बात शॉर्टकट में कहना, नहीं नहीं हरी
तो ये जो बोल रहा है आदिल, आदिल जो बार बार ये बोल रहे हैं कि जो चार हफ्ते बाद सुनवाई होगी उसके बाद राखी को जेल, ये इसके पीछे सच्चाई क्या है?
आप, आप सुनिए, पहली बात तो उसके पैरों के नीचे ज़मीन निकल गई उनके सारे लोगों के। पहले मैं सुप्रीम कोर्ट गई, सुप्रीम कोर्ट में गई तो उन्होंने बोला लोअर कोर्ट में जाओ, लोअर कोर्ट में गई तो उन्होंने बोला अपर कोर्ट में जाओ, अपर कोर्ट में गई तो उन्होंने बोला केस तो कुछ है ही नहीं, हम यहाँ पे मर्डर के रेप के केस सॉल्व करते हैं, ये कौन सा केस लेकर आए? तो फिर वो लोग वापस लोअर कोर्ट में भेजा कि केस तो कुछ भी नहीं है।
तो आप Dubai से फिर मुंबई कैसे आना हुआ? मतलब जो रोक लगी थी एक तरह से, जो नहीं जो बोला गया था ना, ऑर्डर था कि जैसा जैसा आदिल बोल रहा था
अरे मेरा घर है, क्यों नहीं आई? कोई रोक नहीं लगी, नहीं, कोई रोक नहीं, कुछ भी नहीं है।
नहीं, वही मैं बोल रहा हूँ ना कि एक, एक बंदा जो शुरू से ज-, अंत तक झूठ ही बोल रहा है, कभी बोलता है कि मैं बिग बॉस में जा रहा हूँ, मुझे बिग बॉस ने अप्रोच किया, कभी बोलता है कि मैं यहाँ ये कर रहा हूँ, उसकी बात, उसके पास ऑर्डर ही नहीं था और ऑर्डर वो पहले ही बोल रहा है कि ऑर्डर ऐसा आया है, बस।
<laughs> कोई रोक नहीं, झूठ है वो, सिर्फ वो सिर्फ नचा रहा है मीडिया को, वो सिर्फ मीडिया को नचा रहा है और आप लोग छापते रहो। मैं देश की जनता को बोलती हूँ, जो कुछ भी बोले मीडिया में बिलीव मत करना। मीडिया छापती है, मैं कुछ नहीं कर सकती, लेकिन वो झूठ बोलता है और मैं तो आज़ाद हूँ यहाँ पे। ए देखो हॉट एंड सेक्सी कपड़े पहन के,
देखिए पहले भी राखी आके जा चुकी है। हाँ, राखी अवे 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 थी मीडिया से, क्योंकि थोड़ा सा उसके भी मन में दुख लगा था कि भाई मैं इस बंदे को, ये बंदा अगर कुछ बोल रहा है इसको लिखने, हालांकि राखी के वजह से नेगेटिव पब्लिसिटी में वो छप रहा था, जो कि राखी को समझ में आया।
मीडिया को नहीं बुलाया मैंने।
और मैंने इंस्ट्रक्ट किया राखी को कि छोड़ना यार, कीचड़ पे फे-, पत्थर फेंकने से खुद चींटे पड़ेंगे, छोड़ दे इसको, बोलना ही बंद कर दे, खत्म हो जाएगा। और हम लोग वही स्ट्रैटेजी पे फॉलो किए, इसीलिए राखी इंटरेक्ट नहीं करती थी। और राखी भी थोड़ी सी दुखी थी उसके पर्सनल लाइफ में, क्योंकि माँ चली गई थी, पैसे नहीं थे, बहुत सारी चीज़ें स्ट्रगल।
मेरी माँ एक्सपायर हुई, मेरे पास पैसे नहीं थे, इसने मेरे सारे पैसे लूट लिए। तो मैं वहाँ पे टिकटॉक पे जॉब करती हूँ, मुझे टिकटॉक ने साइन किया ऑफिशियली, तो वहाँ पे बैठ के मुझे अच्छे पैसे मिलते Dubai में, तो वहीं से मैंने Dubai में घर भी ले लिया। मेरा यहाँ पे अच्छा काम नहीं चल रहा था फ्रेंकली स्पीकिंग, इसने इतना गंदी नेगेटिव पब्लिसिटी करी तो मुझे यहाँ पे इतना काम नहीं मिल रहा था। Dubai में मुझे अच्छा काम मिल रहा था, टिकटॉक से मुझे अच्छे पैसे मिल रहे थे। मैं वहाँ पे बुम बुम करती हूँ, बुम शहजादे बल्ले शहजादे टिकटॉक पे करती हूँ, तो मुझे वहाँ पे लोग लाखों के गिफ्ट्स मारते हैं Dubai में, you know TikTok पे। तो उससे मैं, मेरे दोस्त हुए, मेरे सर्वाइव हुआ। और देखो मैं कितनी एकदम स्मार्ट एंड हैपनिंग लग रही हूँ। वो उसकी जल रही है, उसकी जल रही है, उसकी जल रही है।
एज यूजुअल राखी ये
अबे तू जल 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 के हम और केरोसिन डालेंगे, तू मरेगा, गंदी मौत मरेगा। तूने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की है, तूने मेरी माँ को मारा है, तू तू गंदी मौत मरेगा, तू देख लियो।
चले राखी, क्या चल रहा है अभी, अभी क्या चल रहा है? अब तो आ गई है मुंबई में अपना you know वापस फिर से मीडिया के साथ रूबरू अभी।
देश की जनता को जल्दी पता चल गया कि अभी मेरे साथ तलाक भी नहीं लिया, तीन तलाक कोर्ट से ये भी नहीं हो, इसको ऐसी क्या चुल मची, ऐसी कौन सी आग लगी कि जल्दी जल्दी शादी कर ली रातों रात। इसने इसने शादी से पहले कोई तो कांड किया होगा ना जो उसने मेरे साथ किया था। सेम पैटर्न और उसके साथ भी क्या हुआ, इसलिए रातों रात किसी को बताए बगैर इन्होंने शादी कर ली। शौक सबको दिया, you know, मुझे भी शौक दिया। अभी तू रेडी हो जा, जेल कौन, तू, तेरा बाप, तेरी माँ, तेरा पूरा खानदान जाएगा, क्योंकि तुम लोगों ने मेरे साथ गद्दारी करी है। तुम्हें क्या लगा तुम rakhi sawant का पैसा लूट लोगे, तुम rakhi sawant को बर्बाद कर दोगे? देश का कानून सबके लिए एक समान है और मुझे हिंदुस्तान की पुलिस पर विश्वास है, कानून पर विश्वास है। तुझे कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी। तू आठ महीने जेल गया था ना, अभी तू सारी उम्र जाएगा जेल, तू देख लियो।
इलेक्शन का माहौल है, बड़ा गर्म माहौल है हर तरफ से, राखी क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, बड़ा गर्म माहौल है। और रितेश मुझे कह रहे हैं कि इनकी कांग्रेस में बहुत अच्छी पहचान है, मोदी जी से बहुत अच्छी पहचान है और मतलब मोदी भक्त है।
मैं तो चाहता हूँ कि राखी इलेक्शन लड़े, क्योंकि राखी जैसे लीडर चाहिए देश को। और कहीं ना कहीं राखी की विश लिस्ट है कि कंगना के अपोजिट लड़े। हालांकि वहाँ
राखी कंगना के अपोजिट क्यों मतलब?
अरे मंडी में जाके उसने मंडी में चुनाव कर लेने के लिए, you know, ticket लेने के लिए जद्दोजहद जो तीन चार साल से कर रही है, विपक्ष में बोल बोल के, इतना विपक्ष में बोल बोल के एक टिकट के लिए उसने जद्दोजहद कर ली। तो अभी मुझे बीजेपी से वहाँ से टिकट तो नहीं मिल सकती है, बीजेपी वालों को मुझे टिकट देना चाहिए था, you know, but कोई बात नहीं। राहुल जी को मैंने ऑफर दे रही हूँ कि राहुल राहुल जी कांग्रेस से उसके अपोजिट मुझे खड़ा कर दो और शॉर्ट शॉर्ट मैं जीत जाऊंगी। जीतूंगी कि नहीं?
हाँ हाँ पक्का आप जीतोगी।
आप आप करोगे मेहनत मेरे पीछे?
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं
मैं तो मंडी के लोगों के घर घर पहुंच जाऊंगी,
क्योंकि वैसे भी आपको देख आपको देख के लगता है आप देवभूमि से ही बिलोंग्स करती हो, है कि नहीं?
घर घर पहुंच जाऊंगी मैं। जी बिल्कुल।
<laughs> इनका हाँ।
अभी आजकल बड़ी टोपियाँ वो सब पहन रही है।
वापस कैसा लग रहा है मुंबई आकर के इतने दिनों बाद, you know राखी, सब कुछ वापस, आपके फ्रेंड्स, मीडिया सब वापस फिर से वही चीज़ें हो रही है।
हाँ, चार महीने के बाद आई, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, बड़ा अच्छा लग रहा है। मैंने कहा आदिल तू मुझे सिखाएगा मीडिया में क्या बोलना क्या नहीं, तू मुझसे सीखा हुआ बंदा। क्यों मीडिया वालों, इसके पुराने वीडियो देखो, एकदम इनोसेंट तरीके से रहता था, सब भांपता था मीडिया को। इसने मेरे सारे कॉन्टैक्ट्स ले लिए मीडिया के, सारे स्टारों के, सबको फ़ोन करता मुझे काम दे दो, काम दे दो, काम दे दो। सब लोग गालियाँ देते, ए करी तुझे कोई काम नहीं देगा। मेरा एक भाई है एकता कपूर का जो भाई है ना, पर आपको पता है साकेत, उसको फ़ोन करके बोलता है साकेत भाई मुझे काम दो, काम दो। साकेत भाई ने उसको बोला बे बलात्कारी तू भाग यहाँ से, राखी हमारी बहन है, हम तुझे इंडिया, तुझे बॉलीवुड में तुझे एक काम नहीं देंगे, तेरे पिछवाड़े पे लात मार के भगाएंगे, क्योंकि तूने हमारी बहन को लूटा है, उसका ज़िंदगी बर्बाद करी है। दुनिया वालों, मैंने तो इज्जत से शादी करके घर बसाना चाहा था, बच्चे करना चाहा था, लेकिन मुझे नहीं पता कि ये मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने आया था या फिर मुझे आ, मेरा पैसा लूटने आया था, मुझे नहीं मालूम था।
मैं किसके सामने रोऊं? खुदा सच्चाई जानता है। मैं I was very, मैं बहुत लॉयल थी इसके लिए।
वो दिखता
मुझे मेरे कपड़ों पे कोई न जाए, मेरे, मेरे कॉमेडी पे न जाए, तो I was so loyal. इसको मैंने घर दिया, मेरे घर में रहता था, उसको गाड़ी दिया, इसको मैंने पैसा दिया, इसको मैंने फेम नेम सब दिया। इसने मेरे साथ you know cheating किया, सब कुछ लूट लाट के, और मुझ पे दाग लगाए बिना मतलब के। एक दाग भी पेश तो कर नहीं पाया ये, और मीडिया को यूज़ कर रहा है। राखी Arrest हो जाएगी, मीडिया खुश, अच्छा कब Arrest हो जाएगी? सॉरी मीडिया, मैंने आप लोगों को बहुत नाराज़ कर दिया। आप लोगों का शौक पूरा, आप लोगों का जो इच्छा थी मुझे Arrest होने की, वो इच्छा पूरी नहीं हो पाई। सॉरी, माफ़ करना मीडिया वालों, तभी तो आप उसको छापते हो। छापो मत, आप लोगों की बेइज्जती हो रही है।
रितेश ने आपका बहुत साथ दिया, you know, और आज ये दोस्ती दिखती है और ये जेन्युइन है एक्चुअली।
ये मेरा दोस्त है, दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, गाना गाना छोड़ेंगे।
बट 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 ये देखने के बाद लोग यही पूछ रहे हैं कि आखिर रिश्ता क्या कहलाता है, आप दोनों का ये रिश्ता क्या कहलाता है?
देखिए, हर रिश्ते जो है ना, लाइक बहुत सारे ऐसे रिश्ते होते हैं ना कि जो क्लियर होते हैं। मेरा और राखी का दोस्ती था, है और रहेगा। राखी जब भी प्रॉब्लम में होगी मैं हमेशा आऊँगा, क्योंकि राखी जो है,
मैं एक ही डायलॉग बोलूंगी, नहीं नहीं नहीं। जब जब द्रौपदी की इज्जत पर कोई आंच डालता था तो कृष्ण उतर आता था।
कृष्ण तो उनके भाई थे।
तो कृष्ण तो आए ना, साड़ी दी इतनी सारी।
हाँ, बट वो उनके भाई थे, बट यार रितेश आपके भाई नहीं।
नहीं, जब जब मुझे कोई टॉर्चर करेगा, मुझे सताने की कोशिश करेगा, वहां कृष्ण थे, यहाँ रितेश है, रितेश आएगा।
ओ वाह, वो
ये मेरा डायलॉग पूरा होने दो।
क्योंकि क्योंकि यहाँ पे क्या है ना, रा, राखी इनोसेंट लड़की है, ऐसा नहीं है इसने जो भी किया, राखी लाइक इनोसेंट थी। अगर राखी में सच्चाई नहीं होती, अगर दिल की साफ नहीं होती, तो do you think कि कैमरे पे रोती फिर बाद में ये करती?
दिल के साथ।
नहीं, ये कैमरे पर लोगों को लगता है कि ये नाटक कर रही है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। इसका दिल टूटा है, इसकी माँ गई है, इसके पैसे गए हैं, और बहुत फेयर इन्वेस्टिगेशन है। आप केवल इसका अकाउंट निकाल दो ना। ये बंदा, मुझे एक बात बताओ, ये बंदा खुद को कहता है मैं बहुत बिजनेसमैन हूँ, ठीक है, इसका अकाउंट जाके पूछो कि अकाउंट में कितना ये जीएसटी भरता है, कितने सा इस साल जीएसटी भरा है। ये बिजनेसमैन है ना, अकाउंट में बता दे जीएसटी, ये पैन कार्ड केवल शेयर कर दे, मैं जीएसटी बोलो तो मैं आज ही निकलवा दूंगा इसका। तो ये बंदा, इसकी कमाई का सोर्स क्या है? ये अपने को बोलता है मैं इसको ना फिल्में मिल रही है इसके <laughs> तो अभी अभी ये लोगों को
ए, है ना इसकी कमाई का सोर्स। नहीं नहीं नहीं, आपको नहीं पता है, आपको नहीं पता इसकी कमाई का सोर्स है। औरतों को जूस में बेहोशी की दवा मिला के वीडियो बनाओ, पाकिस्तान बेचो, पाकिस्तान बेचो, और एक एक वीडियो का 45 लैक्स।
तो इस
मेरे वीडियो न्यूड मेरे, नहीं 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 नहीं, मेरी मेरी वीडियो का 45, 50, 70, 80, 80 लैक्स में मेरे वीडियो बेचे।
अब ये राखी को बोलता है।
और पाकिस्तान का वो बंदा कहता है अगर आदिल का कहीं नाम लिया और आदिल के ऊपर केस किया तो मैं तेरे सारे वीडियो वायरल कर दूंगा। अबे के सुन, नहीं बिप मारो चलेगा के, तू मेरे वीडियो वायरल कर, मैं तू जहां है ना वहां पे आके आमिर नाम है तेरा, आमिर, तू मेरा वीडियो, मैं पाकिस्तान आऊंगी, मैं पाकिस्तान आऊंगी, तेरे पाताल में घुस के तुझे मारूंगी,
हम लोग पाकिस्तान तक जाएंगे, हम लोग पाकिस्तान, हम लोग ऐसा नहीं है कि हम पाकिस्तान नहीं आएंगे, हम लोग वहां, अब मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया, हम वहां घुस के मारेंगे, ये बात समझ लो।
चलिए ये
समझ गया? मैं पाकिस्तान में, तू मेरा न्यूड वीडियो है ना, पाकिस्तान में घुस के मैं तुझे, तू किसी भी कोने में होगा ना, मैं तुझे मैं घुस के मारूंगी।
ये बताइए, जो इतनी अच्छी बॉन्डिंग आप दोनों की हो चुकी है, राखी इतना फेथ, you know, कह रहे हैं जब जब मुसीबत होंगी आप उनके लिए, और आप भी ये कह रहे हैं बार बार कि जब भी राखी को प्रॉब्लम होगी आप वहाँ होंगे, तो फिर ये रिश्ता फिर से जुड़ सकता है?
नहीं,
नहीं, हम लोग दोस्त हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स मेरे लाइफ में कोई और है एंड मैं ऑफ कोर्स हम, मैं और राखी हम लोग दोस्त हैं। और uh, मेरा <laughs> नहीं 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 नहीं
कौन है बता इसकी लाइफ में? She is a super duper Hollywood star, not not
ठीक है, नहीं यार, नो।
sorry.
<laughs> सो सो
और इसकी शादी में तो मैं कंगन लेने वाली हूँ, कंगन और नेकलेस।
<laughs>
ओ, कब है शादी ये भी बताइए, कब हो, कब होगी शादी?
रितेश की आएगी बारात, इंशाल्लाह जल्दी हो जाएगी, खुदा ने चाहा तो।
नहीं, अभी अभी तो काफ़ी मेरे ड्यू टू कंट्रोवर्सी, एक मेरा पहला कंट्रोवर्सी के वजह से मेरे पर, क्योंकि वो भी बिलोंग्स करती है हॉलीवुड से, तो मुझे ऑफ कोर्स मैं अपने पेरेंट, मैं एक घरेलू परिवार से हूँ, वहाँ पे मुझे अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने के लिए, और मैं एक लौता लड़का हूँ, तो मुझे बहुत टाइम चाहिए और ची चीज़ें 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 जो हैं वो सही बैठ नहीं रही हैं, मुझे अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने के लिए टाइम चाहिए।
या he is a multi millionaire, parents लोग,
कौ, कौन है राखी, थोड़ा खुलासा करिए, कौन?
नहीं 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 नहीं, कोई नहीं है।
she is a Hollywood star.
Okay,
और ये दोनों ग्रीस रहते हैं ना, मतलब ये लोग वहाँ पे यूरोप में रहते हैं, तो मैं तो बहुत खुश हूँ। मैं चाहती हूँ हमारे मेरे दोस्त बेस्ट फ्रेंड का शादी हो जाए और मैं खुद नाचूँ।
फिर खूब धमाल होगा राखी।
मैं और फाल्गुनी जाने वाले, मैं और फाल्गुनी जा रहे शादी में।
यही वजह कि वेट लॉस हो रहा है।
हाँ <laughs> बॉडी बन रहा है।
हाँ, पूरा पूरा जिमिंग हो रहा है। एंड she is तो हॉलीवुड से, she is amazing great singer.
इसके अलावा इन्होंने अपना you know बहुत सारे प्रोजेक्ट भी शुरू कर दिए हैं, थोड़ा बताइए क्या क्या हो रहा है आपकी लाइफ।
प्रोडक्शन हाउस की है,
हाँ, मैंने यहाँ पे खुद का प्रोडक्शन हाउस किया है और मेरी खुद की ओटीटी प्लेटफॉर्म भी आ रही है और लाइव लाइव स्ट्रीमिंग ऐप भी आ रहा है।
एक ऐप डाला है ना जिसके लिए हम लोग बहुत सारे सीरीज बनाएंगे।
तो हम लोगों ने काफ़ी कुछ, और मेरे बहुत सारे खुद के प्रोडक्शन से मेरे दो सॉन्ग्स रिलीज़ हो चुके हैं और एक फिल्म पाइपलाइन में है। एक बहुत बड़ी फिल्म जो है जिसका ऑफ़र मुझे मिला था लाइक बहुत बड़े डायरेक्टर के साथ, जो कि मैं डिक्लाइन किया क्योंकि मैं बीइंग एज अ लीड खुद को प्रमोट कर रहा हूँ और uh, मैं साइड एक्टर कोई रोल नहीं करना चाह रहा हूँ। तो अभी मेरी खुद की फिल्म uh, बहुत बड़े बजट की फिल्म शूट होने वाली है, जिसमें राखी जी डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं और एक्टर भी हैं, और ये पूरी फिल्म जो है वो यूएस में शूट होगी।
हालांकि रितेश बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, मैं हम लोग साथ में हैं, बस दोस्त है मेरा।
जी
देखो क्या हुआ ना, हम लोग साथ में बिग बॉस में गए थे, हम लोग जो भी सकम चांसेस रहे, it's okay. पुराना हम लोग भूल के ना वापस हम लोग दोनों दोस्त बने हैं। वो अपनी लाइफ में खुश है, मैं अपनी लाइफ में खुश हूँ। मुझे अभी कोई ज़िंदगी में ना मुझे एक्स चाहिए ना नेक्स्ट चाहिए, मुझे जो चाहिए वो पैसा चाहिए। <laughs> मुझे अब पैसा कमाना है बस।
हर किसी का यही होता है।
ऑफ कोर्स
ना हर किसी का तो नहीं पता, ना मुझे एक्स चाहिए ना नेक्स्ट चाहिए कोई भी, आई डोंट वांट. अभी मैं इतनी ठोकरें खा चुकी हूँ ज़िंदगी में, अब अगर कोई मेरी ज़िंदगी में है तो अभी तो कोई आएगा नहीं, आएगा ना तो दस बार पचास बार सोचना पड़ेगा, you know.
ऑफ कोर्स आपको सोचना है कि <laughs>
पहले तो मैं पहले तो मैं आपको मिलाऊंगी भाई,
वो कहावत है ना कि दूध का जला भी छाछ फूक फूक के पी।
छाछ फूक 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 के पीता है।
छाछ छाछ पनीर दही सब कुछ फूंक फूंक के अब पीना होगा। लेकिन अब मैं शादी करूंगी तो एक किसी मल्टी मिलियनर बिजनेसमैन से जो कि अंबानी होगा, अंबानी टाइप।
अच्छा राखी, एक बात बताइए, इतनी लाइफ में प्रॉब्लम होती है, इतनी ट्रेजेडी से राखी गुजरती हैं, फिर भी राखी दूसरों को हंसाती रहती हैं, ये कैसे होता है राखी?
अगर ऐसे हंसाएंगे नहीं तो इंसान मर जाएगा, आत्महत्या कर लेगा। अगर मैं लोगों को नहीं हंसाऊंगी, खुद को खुश नहीं रखूंगी, स्ट्रांग नहीं बनूंगी तो इंसान मर जाएगा डिप्रेशन में। इसलिए तो मैं दुबई चार चार महीने में डिप्रेशन में गई थी। रोज़ मेरी माँ के लिए रोती थी, रोज़ रोज़। टिकटॉक वाले मुझे कहते मत रो मत रो मत रो, वहाँ पे भी मैं रोती थी। मेरे वहाँ पे कितने फ्रेंड्स है टिकटॉक पर, वहाँ पे बड़े बड़े सब लोग, इतने बड़े बड़े जैन, जट्टी, नेहा, आ, सा, साहिबा, you know, Saifi, ये बड़े बड़े जितने भी वहाँ पे आ, जो ब्रॉडकास्टर है, यूसुफ, पतलू, ये सब बड़े बड़े जो एक दिन में पाँच पाँच दस दस करोड़ कमाते एक एक दिन में, आपको पता है वहाँ पर।
यूसुफ पतलू,
तो ये इतने बड़े बड़े जो है राज कतार से, ये सब लोग मेरे सब फ्रेंड्स है। तो मेरी मॉम, मैं डिप्रेशन में चार महीना वहाँ गई, इस सारे सब प्रॉब्लम के, अकेले सुकून। अगर मैं नहीं जाती तो मुझे डायबिटिक हो जाती या मैं आत्महत्या कर लेती, यहाँ पे कुछ तो हो जाता, you know. इसलिए मैं दुबई चली गई।
आ, आपकी जो दोस्त रही हैं नो राशि मोरे, उन्होंने बोला था आपके बारे में बोला था मतलब, और आदिल के बारे में बोला था, जब उन्होंने शादी की तो उन्होंने बोला कि वो कर ही नहीं सकता, जो आप बात बोल रही हैं वो भी कहते हैं उसको कोई लड़की अपनी कमीज ना दे उसको लड़की कौन दे सकता है, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये <laughs> आ, ये मैं राष्ट्र के बारे में कुछ नहीं बोलूँगी, बस मैं यही बोलूँगी कि बहुत जल्दी इसने उसको क्या लॉलीपॉप दिया सुमी को मुझे नहीं मालूम है।
मैं तो यही बोलूँगा कि राजश्री सही बात तुमने बोला, जो कमीज नहीं दे सकता, लेकिन पता नहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं <laughs> जिनको जिनको उतरी हुई कमीज भी चल जाती है।
अरे वो भिखारी है, अरे आदिल खान वो भिखारी है। मैं वहाँ गई थी मैसूर में, मुझसे पैसे लिए, खाने के बिल भी मैं भरती थी उसके, उसके माँ बाप के, उसके माँ, चलो वो तो चलो मैं ससुराल में थे तो इसमें गरीब से शादी करी तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है, तो मेरे पास था, खुदा ने मुझे दिया था। लेकिन इधर आके सबको झूठ बोलता है, सबको झूठ बोलता है कि वो अमीर है। नहीं, मैं आ, आपने घर भी देखा है बाहर, जब मैं एक बार मैं बाहर गई, वो उस दिन गई मैसूर तो ताला मार के लोग भाग गए।
उसके एक प्रीवियस वीडियो जो मेरे पर एलिगेशन लगाने ये दोनों पहुंचे थे ओशीवारा पुलिस है, उसमें वो कह रहा है, आप मैं बोल रहा हूँ कि आप आप देखो, उसमें कह रहा है अरे हम लोग मैकेनिक थोड़ी हैं, हमारा तो चार चार शोरूम है। भाई एक शोरूम दिखा दे मुझे, एक शोरूम बता, क्योंकि एक <laughs> नहीं नहीं एक शोरूम इसका दिखा दे,
शोरूम है लेकिन वो अब्बास भाई का है, अब्बास भाई का शोरूम है।
आप किसी को कॉल लगा दो।
एक शोरूम, एक एक शोरूम प्लीज दिखा दे, कहाँ है वो शोरूम।
हाँ मैं कॉल लगाती हूँ जब तक बात करेगा।
हम लोग मीडिया वाले, हम मेरे मैं लेके चलूंगा सभी मीडिया वालों को, तुम ले दिखा दो शोरूम।
एक मिनट, एक एक मिनट, एक मिनट।
इस पे एक कहावत बहुत फिट बैठती है, बड़ी बड़ी बातें और मांग के खाते। <laughs>
इनके पास इनकी तीन कारें चोरी करी, इनके पैसे बाकी है। नदीम भाई बैंगलोर से <laughs> वो फ़ोन करेंगे मुझे। हाँ,
सो फाइनली क्या कहना चाहेंगे राखी, अब सब कुछ ठीक है, अभी जो बातें चल रही
मेरे साथ फाल्गुनी खड़ी है और मेरे साथ रितेश खड़े हैं, तो ये लोग मेरे साथ है, मैं अकेले नहीं हूँ। That's it.
नहीं, हम लोग यही,
मेरे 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 तकलीफ़ में कोई, हर किसी ने भाई बोला, बहन बोला, कोई खड़ा नहीं रहा मेरी तकलीफ़ में, सिर्फ फाल्गुनी और रितेश खड़े रहे।
वही मैं पूछना चाहता हूँ जब आपके साथ।
मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये अभी भी मौका है। चलो राखी ने तो मौका नहीं दिया क्योंकि तुमने उसको बहुत सताया है, लेकिन अभी भी मौका है, जाओ अपनी गलती का प्रायश्चित करो, सार्वजनिक रूप से आके राखी से माफ़ी मांगो और अपने किए की प्रायश्चित करो और भविष्य में ऐसा ना करने की कसम खाओ। और ठीक है, सोमी के साथ अगर तुम रहना चाहते हो अच्छे से रहो, उसको कम से कम तकलीफ ना दो, एक, एक लड़की के साथ कम से कम किए हो उससे निभाओ, कम से कम उसको इस कंडीशन में ना लाना।
निभाओ। और एक दिन ऐसा ना पता चले कि सोमी को मार दिया, you know.
तो हाँ, क्योंकि कुछ ये सेम कंडीशन उसके साथ मत करना, क्योंकि तुम्हारा ये हैबिट हो चुका है।
Somi ध्यान देना, ये माँ बेटे लोग पीछे से केरोसिन डालते हैं, आग लगा देते हैं और बोलेंगे कि खाना बनाते बनाते पल्लू में आग लगी और जल गई। पहाड़ पर लेके जाएंगे, खाना पीना खिलाएंगे, जूस में कुछ मिला देंगे, धक्का मारेंगे, गिरा देंगे, कहते खुद ही बेहोश होके गिर के मर गई। बाद में चौथी, पंद्रहवीं, पचासवीं शादी करेंगे दहेज के लिए। इसकी बहुत सारी शादियां हुई है पैसों के लिए,
और उसमें पता नहीं अब, अब तो ये फेयर इन्वेस्टिगेशन का पॉइंट है, इसकी जो दो शादियां हुई हैं उसमें, उसमें जो लाइक दो तीन शादियां जो राखी ने फ़ोटो दिखाया है, मीडिया को भी दिखाया है, उसमें उस लड़की का धर्म परिवर्तन कराया गया और सेम चीज़ राखी के साथ भी रिपीटेड हुआ है।
बहुत ज़्यादा। अच्छा अच्छा, फोन आ गया, फोन आ गया। हाँ हाँ भाई बोलिए भाई।
हाँ कहाँ है आप?
हूँ बाहर हूँ, बोलिए ना भाई।
बाहर बोला तो दिल Dubai है मुंबई है?
मुंबई हूँ, मुंबई हूँ भाई।
मुंबई हो, ठीक है।
हाँ।
मैं भी मुंबई था, मैं रात में निकल रहा हूँ Dubai.
अच्छा ये बताइए कितना पैसा बाकी है उसके पास, adil durrani के पास?
इक्कीस इक्कीस लाख बाकी है।
तो कभी देगा वो?
हाँ, कभी देगा, दे देगा उसको, छोड़, वो देगा क्या, उसके पास छीनना पड़ेगा।
तो छीनो ना भाई, कभी छीनोगे उससे, मांगो।
मैं फोन ही नहीं उठा रहा ना राखी जी, वो फोन कितने भी फोन कर लो फोन ही नहीं उठा रहा। उसको करने से मेरी तबीयत खराब होती है बार बार फोन।
अच्छा नहीं भाई, आप बोलो ना भाई, कंप्लेंट क्यों नहीं कर रहे हो भाई?
कंप्लेंट ने मैं बोल के रखा है, ये थोड़ा इलेक्शन का बोल के रखा था मुझे उन्होंने। जैसे इलेक्शन का होगा वो और उसकी वाइफ जब भी मुंबई आएगी, इसको Dubai बेंगलुरु आएगी, इसको पकड़ के बिठा लेंगे, उसको बिठा लेंगे, उसकी वाइफ को नहीं।
अच्छा अच्छा। <laughs> नहीं नहीं, उसकी वाइफ का कोई कसूर नहीं भाई, इस कुत्ते को पकड़ो, इस कुत्ते को पकड़ो।
हाँ, उसका कोई कसूर नहीं, तो उन्होंने भी वही बोला, उनको जब साथ में आएंगे तभी उठाएंगे।
हाँ, अभी भी मैं एक, एक इंटरव्यू में ही हूँ भाई मैं।
हम्म।
हाँ तो आपकी गाड़ी ले लो ना आप, गाड़ी क्यों नहीं ले लेते हो?
गाड़ी कहाँ, वो गाड़ी नहीं है ना, गाड़ी बेच दिया है ना वो।
ओ भेज दिया, तो पैसा कहाँ है गाड़ी का?
गाड़ी अपने नाम, अभी भी हमारे आदमी के नाम पे ही है, लेकिन फिर भी गाड़ी उसने बेच दिया है, ऐसा है।
और
ऐसे कैसे हो? ये तो क्राइम है भाई, ये तो बड़ा बहुत बड़ा क्राइम है मेरे भाई। आपके बंदे के नाम पे फिर भी उसने कैसे, वो आपको आपको मैंने पहले बोला था, वो एक गाड़ी चार चार लोगों को बेचता है।
हाँ हाँ, ऐसे ही किया है, वही वो केस वैसे ही होगा। वो देखो, मैंने नहीं, उसके हिसाब से उसके हिसाब नाम से करवाया है केस मैंने।
अच्छा अच्छा
गाड़ी जिसके नाम पे है उसके नाम से करवाया है।
जी भाई। भाई पैसे लो जल्दी, अभी कितने साल होने आए?
वो बोल रहे हैं वो दो साल के ऊपर तो हो गए।
केस का नंबर भेज देना।
केस का नंबर हमें भेजो,
हम्म।
हम कुछ करते हैं,
ठीक है, ओके ओके।
है ना भाई?
हाँ हाँ।
अभी मेरा इंटरव्यू हो रहा था, उसमें वही मैंने बोला, मेरा भाई है नदीम भाई, बहुत ही प्यार करते मुझे, और उसका भी पैसा लेके भागा ही है, दे ही नहीं रहा है दो साल से।
हाँ हाँ हाँ।
चलो भाई फिर मैं बात करता हूँ, अभी इंटरव्यू में हूँ।
ठीक है ठीक है, आप देख ले, काम देख लो।
ऐसे करोड़ों लोग हैं, एक कार चार बार बेचता है, एक कार चार बार बेचता है। आप लोग, और मैं अभी एक मिनट, अभी एक फोन लगाती हूँ शैली को।
ये सारे इन्वेस्टिगेशन के पॉइंट हैं, आप, आप गूगल कर लें, क्योंकि आजकल सब चीज़ें गूगल पे मिलती है। आप गूगल कर लें, वहाँ के जो लाइक केस स्टेटस है उसमें देख लें, इसके नाम पे केसेस हैं और आप देख लें कि उसमें कैसे कैसे केसेस हैं, ठीक है। तो कहीं बताने की ज़रूरत नहीं है और मीडिया इसको इंटरटेन कर रही है, ये हमारे लिए शॉकिंग था।
ये जो ये जो बार बार कहा जा रहा है कि चार हफ्तों का समय, मतलब आपको कोर्ट में पेश होना है और तारीख क्या, वो उसके बारे में थोड़ा बताइए क्या है।
देखो, चार हफ्तों का जो डेट है ना, वो तो एक नॉर्मल प्रोसीजर होता है। जो प्रोसीजर है कि भाई चार हफ्तों में आप रेगुलर बेल के लिए अप्लाई करें, क्योंकि ये म-, मसला उतना बड़ा नहीं है ना कि आपको एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करना है, यही जजमेंट है। तो उसके लिए हम लोग चार हफ्तों में हम लोग जाएंगे। हम लोग जांच में पहले भी सहयोग करते रहे हैं, हम अपने लाइक संविधान पे विश्वास है, हमें अपने जुडिकल सिस्टम पे भी विश्वास है, तो जो भी है हम लोग वहाँ पे जो भी हमारे लॉयर कहेंगे हम लोग उसके नहीं, तारीख उसमें नहीं रहती है।
तो तारीख कब कब है?
आप चार वीक में क्या है ना, लिस्टिंग आपकी कभी भी हो सकती है।
आप पहले अप्लाई करोगे, लिस्टिंग जब भी होगा उस डेट में आपको जाना होगा, वो हम लोग फॉर्मली बताएंगे।
वो तो यहाँ पे हिंदुस्तान में तो छींक लेते हैं तो भी केस हो जाता है, तो इसने तो जानबूझ के मुझे फंसाने के लिए केस किया।
हम्म,
मैं शैली को लगा रही हूँ, शैली की एक कार इसको, एक कार जो शैली की है ना, जो शैली को डेढ़ करोड़ में बेची, अंदर को एक्सीडेंटली कार थी और पार्ट्स लगा लगा के, और सेम कार उसने चार लोगों को बेची, उस पर भी केस हो गया। मैं अभी फ़ोन कर रही हूँ शैली को, आप लोगों को सुनाने के लिए, वो भी रो रही है, उसका भी पैसा लूट लिया डेढ़ करोड़ शैली का।
अच्छा।
और उसको भी दीदी बोलता था।
दीदी
<laughs> उसको भी दीदी बोलता था। तो इसीलिए मैं तमाम लोगों को बोलूँगा कि इसकी कोई गारंटी आप नहीं लेना, इसको किसी से इंट्रोड्यूस मत कराओ, क्योंकि ये फिर उसके बाद वो क्या है जो साइक्लिक प्रोसेस है ना, उसी में आप जहाँ इंट्रोड्यूस कराएंगे आप उसके नाम पे कुछ ले लेगा, फ़ायदा नहीं है।
इससे ना कार लो, कोई बिजनेस मत करो इसके साथ, कार लेना नहीं, ना बिजनेस करना, ये आपको चुना लगाएगा।
हाँ
मेरी ज़िंदगी में बहुत चुना लगाया, thank God मैं बच गई। वो तो मेरा पूरा फ्लैट बिकवा के खुद हीरो बन रहा था कि तुम, मैं तुम मेरी बीवी हो, तुम मुझे हीरो नहीं बनाओगे तो कैसे होगा।
करेक्ट।
मतलब बहुत हाथ वाथ उठाता था मेरे पे। मैं मैं नहीं बोलना चाह रही हूँ, you know, मैं मैं सब भूल गई हूँ।
राखी की सारी ज्वेलरी, राखी की ज्वेलरी बिकवा के, राखी का एफडी है जो इसके इंश्योरेंस थे उसको कन्वर्ट करा के सारे पैसे रखवा लिए। ये सारे प्रूफ है, ये इसमें कहीं भी नहीं है कि राखी, ये सारे रिकॉर्डेड प्रूफ है और इसका फेयर इन्वेस्टिगेशन हो। एक बात बताओ, ये बंदा कहता है मैंने Dubai में घर दिया है, जो खुद के मुंबई में घर नहीं ले सकता वो क्या Dubai में घर देगा?
हो गया। उस उस वक्त उसने मुझे न्यूज़ में बोला था कि तू तू प्लीज़ बोल के मैंने घर दिया। मुझे नहीं पता था कि ये टाइम पे मुझे छोड़ देगा और ये इस इंटरव्यू का वो यूज़ करेगा, you know. चलिए मैं चलती हूँ। okay
Okay Rakhi, thank you so much, और उम्मीद करते हैं ऐसे ही आप अच्छा काम करते रहें, लोगों के दिलों में रहें। Thanks lot, thank you so much हमसे।
Thank you so much, bye bye.
Thanks Rakhi.
Bye.
गर्मी हो।